दिल्ली समेत उत्तर पश्चिम भारत के तमाम इलाकों में इस समय बादलों की आवाजाही के बीच में हल्की बारिश हो रही है। कहीं-कहीं पर अगर हम बात करें तो ओलावृष्टि भी रिकॉर्ड की गई है। अगर हम पहाड़ी इलाकों की बात करते हैं तो वहाँ पर बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मार्च के महीने में इतनी बारिश, आपको आश्चर्य होगा कि इतनी बारिश क्यों हो रही है, क्योंकि इस बार की अगर हम बात करते हैं तो इस बार का मार्च का महीना 120 सालों में सबसे ज़्यादा बारिश वाला मार्च का महीना है। यानी मार्च के महीने की अगर हम कंपैरिजन, मार्च के महीने की तुलना मार्च के महीने से करें तो निश्चित तौर पर इस बार का मार्च पिछले 120 सालों में सबसे ज़्यादा बारिश वाला महीना कहा जा सकता है। यानी ऐसा मार्च जो सबसे ज़्यादा बारिश इसमें रिकॉर्ड की गई। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इस समय की स्थिति क्या है। तो इस समय आप देख सकते हैं कि अगर हम सैटेलाइट पर नज़र डालें, सैटेलाइट इमेजरी पर नज़र डालें तो यहाँ पर आप घने बादल देख सकते हैं कि किस तरीके से एक बड़े इलाके में इस समय घने बादल हैं। और इसमें हम कह सकते हैं जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड सब जगह पर ज़बरदस्त तरीके से बादल छाए हुए हैं। अगर हम मैदानी इलाकों की बात करें तो दिल्ली के साथ साथ हरियाणा और पंजाब के तमाम इलाकों में बादल देखे जा सकते हैं, उत्तर प्रदेश में बादल देखे जा सकते हैं। तो ये जो स्थिति है वो इस वजह से हुई है क्योंकि इस समय एक वेस्टर्न डिस्टरबेंस इस इलाके से होकर गुजर रहा है। इस बार की अगर हम बात करें तो इस बार जो महीना है, अगर हम मार्च महीने की बात करें तो अब तक छः वेस्टर्न डिस्टरबेंस यहाँ पर आ चुके हैं। इस समय जो स्थिति है आप देख सकते हैं कि अलग-अलग इलाकों की स्थिति इसमें दिखा रहा है। जो येलो इलाका है वहाँ सबसे कम बारिश की संभावना है और जो ग्रीन है वहाँ पर ज़्यादा बारिश की संभावना है और साथ ही साथ जो नारंगी है वहाँ बहुत ज़्यादा एक्टिविटी जारी है। तो कहीं ना कहीं एक बड़े इलाके में एक्टिविटी जारी है। और मार्च के महीने की अगर हम बात करते हैं तो मार्च का महीना इस बार छः से ज़्यादा वेस्टर्न डिस्टरबेंस वाला महीना बन गया, क्योंकि मार्च के महीने में अमूमन औसतन जो है तीन या चार, इससे ज़्यादा कोई वेस्टर्न डिस्टरबेंस नहीं आते हैं। लेकिन इस बार मौसम कुछ अलग ही रंग दिखा रहा है और ये आपको हम दिखा रहे हैं कि किस तरीके से ये वेस्टर्न डिस्टरबेंस आगे निकल जाएगा अगले 24 घंटे में। उसके बाद की बात करते हैं तो हम कह सकते हैं मौसम एक बार फिर करवट लेगा, यानी उत्तर भारत में इस वेस्टर्न डिस्टरबेंस के निकलने के बाद लगातार तापमान ऊपर चढ़ेंगे। लेकिन एक वेस्टर्न डिस्टरबेंस और पीछे से आ रहा है, अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पर आप उसका असर देख सकते हैं। जम्मू कश्मीर पर जो है ये असर नज़र आने लगेगा उनतीस तारीख के बाद, मतलब 30 और 31 की अगर हम बात करते हैं तो जम्मू कश्मीर में असर आना शुरू हो जाएगा। और एक april होते होते यानी इकतीस तारीख यानी इकतीस मार्च से लेकर एक april के बीच में एक्टिविटी देखी जाएगी। तमाम इलाकों में एक बार फिर से बारिश और बर्फबारी का सिलसिला देखा जाएगा, लेकिन मैदानी इलाकों में उस तरीके की एक्टिविटी नहीं होगी। और इसका सीधा सा मतलब है कि एक april के बाद तापमान ऊपर चढ़ने शुरू हो जाएंगे। अगर हम औसत तापमान की बात करें तो मार्च में जिस तरीके से वेस्टर्न डिस्टरबेंस आए हैं उनकी वजह से निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि जो स्थिति है उसमें लगातार तापमान नीचे रहे हैं। और एवरेज टेम्परेचर की अगर हम बात करते हैं तो आमतौर पर मार्च के महीने में दिल्ली में जो तापमान रहते हैं, औसत तापमान 28.6 डिग्री सेल्सियस रहते हैं। उसमें कम से कम हम कह सकते हैं एक डिग्री सेल्सियस कम रहने की संभावना है। मतलब पूरा मार्च इस बार ठंडा रहा है और सभी की नज़र है इस मौसम पे, क्योंकि मौसम किस तरीके से करवट लेगा, क्या होगा, इस पर लगातार नज़र है। अगर हम मार्च के महीने के अगले दिनों की बात करें, आगे वाले दिनों की बात करें, तो एक्टिविटी कहीं ना कहीं नॉर्थ ईस्ट में बढ़ रही है। नॉर्थ ईस्ट में जब एक्टिविटी बढ़ती है तो उत्तर पश्चिम भारत में हम कह सकते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की एक्टिविटी कम होती चली जाती है। तो ये एक बड़ा इंडिकेशन है, जिसका मतलब हुआ कि april के महीने में की शुरुआत से ही हम कह सकते हैं कि तापमान में इजाफा शुरू हो जाएगा। और अगर हम बात करें april के महीने की, तो पिछले दो तीन सालों में जिस तरीके का रुख रहा है, अगर उसकी बात करते हैं तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि april के महीने में हमेशा गर्मी रही है पिछले तीन चार सालों की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो स्थिति रहने जा रही है उसको दिखाया गया है कि किस तरीके से बारिश रहेगी। यानी ये समय जो दिखाया जा रहा है तीन यानी सत्ताईस मार्च से लेकर दो april तक, तो कहीं ना कहीं एक्टिविटी रहेगी तीन april से। और उसके बाद अगर हम बात करें नौ april तक तो एक्टिविटी शिफ्ट हो रही है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, अच्छा इंडिकेशन है। और ये दिखाया जा रहा है मैप में किस तरीके से जो बारिश की एक तरीके से रेनफास्ट Rainfall है, अगर हम उसकी बात करें तो किस तरीके से घट घटेगी बढ़ेगी। तो कहीं ना कहीं एक बड़ी स्थिति हम कह सकते हैं बारिश को लेकर रही है। अगर हम तापमान की बात करें तो अब नज़र डाल लेते हैं मैक्सिमम टेम्परेचर की, तो तापमान में धीरे धीरे इजाफा होगा। यानी april की शुरुआत में तापमान ऊपर चढ़ेंगे और april ख़त्म होते होते तापमान ऊपर चले जाएंगे। तो एक हम कह सकते हैं अच्छी स्थिति आने वाले दिनों में हो सकती है, क्योंकि जब तापमान ऊपर चढ़ेंगे, सभी का सभी लोगों को इस बात का इंतज़ार है कि तापमान कैसे ऊपर चढ़ें, क्योंकि एक जो बात कही जा रही है कि कोरोना वायरस की जब हम बात करते हैं तो ये कहा जा रहा है कि ज़्यादा जब तापमान होंगे तो कहीं ना कहीं इस पर लगाम लग सकती है, कहीं ना कहीं इसका जो फैलाव है उसको रोका जा सकेगा। तो इसका सभी इंतज़ार कर रहे हैं। इस वजह से मौसम पर लगातार नज़र रखी जा रही है। और मौसम है कि इतना बेईमान है कि जिस तरीके का इसमें यानी एक तरीके से हम कह सकते हैं तापमान चढ़ने चाहिए, उस तरीके से तापमान चढ़ नहीं रहे, क्योंकि अमूमन हर साल मार्च ख़त्म होते होते गर्मी अपनी दस्तक दे देती थी, लेकिन इस बार कुछ अलग ही सिलसिला नज़र आ रहा है।